सो हेलो मेरे भाई लोग welcome back to my YouTube channel RVS anime Hindi. बहुत दिन बाद ये वाला इंट्रो बोला। खैर, क्या तुमने कभी सोचा है one piece के वर्ल्ड में कभी भी वाटर वाला डेविल फ्रूट क्यों नहीं एग्जिस्ट करता? दिमाग में तो यार आया ही होगा। अब हाँ देखो, अभी तक जितना भी one piece में दिखाया गया है, मैं उस बेसिस पे बोल रहा हूँ। फ्यूचर में हो सकता है ओडा ये डेविल फ्रूट दिखा भी दे, क्या पता ऐसा हो जाए, लेकिन अब तक के हिसाब से हम लोग जो है बात करेंगे कि आखिर ये डेविल फ्रूट कितना स्ट्रांग हो सकता है। देखो यार, सबसे पहले अगर तुम मेरे से पूछो, अगर ये डेविल फ्रूट एग्जिस्ट करता है तो ये किस कैटेगरी में आएगा, पैरामीशिया, लोगिया या जोआन? मैं कहूंगा ये लोगिया कैटेगरी में आएगा, because जो वाटर है वो एक नेचुरल एलिमेंट है और जितने भी नेचुरल एलिमेंट वाले अभी तक चीजें दिखाई गई हैं उन सभी के डेविल फ्रूट लोगिया कैटेगरी के ही हैं। सबसे बड़ा एग्जांपल दूं भाई, ग्रीन बुल का जो फॉरेस्ट वाला डेविल फ्रूट था, वो पहले प्रेडिक्शन ये लग रहा था कि ये भी कोई मिथिकल जोआन टाइप का डेविल फ्रूट होगा, because Luffy का डेविल फ्रूट अवेकन हुआ था, सन गॉड निका निकल के आया था, तो मैं भी कह रहा था यार कि हो सकता है ये गॉड ऑफ फॉरेस्ट हो, बट गॉड ऑफ फॉरेस्ट का तो पता नहीं, लेकिन उसका डेविल फ्रूट निकला फॉरेस्ट फॉरेस्ट फ्रूट, जो कि लोगिया कैटेगरी का है और बहुत ही मस्त डेविल फ्रूट पावर है। हाँ वो बात अलग है कि उसका कैरेक्टर एक नंबर का फटुआ है, शैंक्स का कॉन्करर हाकी देख के डर गया और भाग गया। लेकिन अगर हम लोग बात करें वाटर वाटर फ्रूट, तो मेरे हिसाब से ये डेविल फ्रूट लोगिया कैटेगरी में ही आएगा, because ये एक नेचुरल एलिमेंट है। अब देखो, अगर कोई भी बंदा या बंदी इस डेविल फ्रूट को खा लेना तो भाई वो one piece के वर्ल्ड के सबसे ताकतवर चीज को कंट्रोल में रख पाएगा। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, one piece का वर्ल्ड को हम लोग जरा देखते हैं, ये 90% पानी से भरा हुआ है और अगर तुम्हें one piece का वर्ल्ड में थोड़ा भी डाउट है कि आखिर ये वर्ल्ड कैसा है, इसमें आइलैंड्स कैसे हैं, काम बेल्ट कहाँ है, रेड लाइन ग्रैंड लाइन क्या होता है, तुमको जरा भी नहीं पता, तुम जाके मेरा ये वाला वीडियो देखो। लेकिन ये वाला वीडियो देखने के बाद अब इतना तो यार इस वर्ल्ड को देख के समझ में आता है, इसका जो ज्यादातर हिस्सा है वो पानी से भरा हुआ है। यहाँ तक कि हमारा जो ह्यूमन वर्ल्ड है जहां पर हम लोग रहते हैं वहां पे 71% वाटर है, बट यहाँ पे 90% से भी ज्यादा वाटर है और यहाँ आइलैंड भी छोटे छोटे हैं। तो तुम सोचो अगर कोई कैरेक्टर इस डेविल फ्रूट को खा ले, अगर ये एग्जिस्ट करता है तो, तो फिर तो यार ये पूरे वर्ल्ड के पानी को काबू में कर पाएगा या पाएंगी। और इससे क्या होगा, अगर मान लो बाई चांस से ये डेविल फ्रूट यूजर एनिमी के हाथ में है, लूफी के दुश्मन के हाथ में है, फिर तो यार उसको मारने के लिए उसको ज्यादा कुछ नहीं करना, उस आइलैंड में बाढ़ ला देना है और वो भी समुंदर का पानी का, जहां पर सिर्फ जिनबे छोड़ के बाकी सब मर जाएंगे। यहां पर तो तुमको एक बात समझ में आ गया होगा, इस डेविल फ्रूट के यूजर को बहुत ही ज्यादा हाई एडवांटेज होगा और इस डेविल फ्रूट यूजर को हरा पाना भी बहुत ज्यादा मुश्किल होगा, because ये पानी को ही काबू में कर सकता है। जिस तरह से आओकीजी पानी को बर्फ में बदल देता है, ये तो भाई पानी को ही काबू में कर लेगी, पहाड़ डालेगी। अब हाँ देखो, मैं इस डेविल फ्रूट को लेकर के थोड़ा बहुत इंटरनेट में सर्च कर रहा था कि क्या ऐसा कोई थ्योरी है, क्योंकि मैं देखना चाहता था लोगों ने इसको लेकर के कैसे कैसे थ्योरीज बनाए हैं। तो मेरे को एक थ्योरी मिला जहां पर यह कहा जा रहा था कि ये डेविल फ्रूट हो सकता है ईमू सामा के पास हो, जो कि एक टाइम में जा करके मेरे को भी थोड़ा सेंस बनाता हुआ लगा, क्योंकि 800 साल पहले जब जॉय बॉय मतलब उस वक्त का निका डेविल फ्रूट यूजर था और उसका अवेकनिंग हुआ था, तो उसने भी उस वर्ल्ड को क्रिएट करने का ट्राई किया, जिसका मेंशन उसने one piece में किया हुआ है उस लाफ टेल वाले आइलैंड में। प्लस उस टाइम पे जो लड़ाई हुई होगी वहां पर अगर ईमू सामा के पास वो डेविल फ्रूट पावर है तो भाई ईमू सामा तो यार बहुत खतरनाक कैरेक्टर बन गई और वो एक बहुत तगड़ी ओपोनेंट होगी जॉय बॉय के लिए। बिकॉज़ जॉय बॉय भले ही अपना सन गॉड निका है, बट सामने वाले भी तो यार उस वर्ल्ड को डुबाने की ताकत रखती है। और अगर ऐसा होता है ना तो यहाँ पर हाईली चांसेस ये निकल के आते हैं कि फ्यूचर में आने वाले टाइम पे जब ईमू सामा का फेस रिवील होगा और उसका पावर का पता चलेगा तो ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक बन जाएगी और आसान बिल्कुल भी नहीं होगा लूफी के लिए इसको हराना। अब यार देखो, हो सकता है उस जमाने पे जॉय बॉय को उस लेवल का अलायंस नहीं मिल पाया होगा जिस लेवल का आज के टाइम पे लूफी को अलायंस मिल सकता है। बिकॉज़ आज के टाइम पे लूफी के साथ काफ़ी सारे लोग हैं, प्लस उसका खानदान भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर से भरा हुआ है। उसका बाप को ही ले लो, मंकी डी ड्रैगन, अभी तक उसका पावर का पता नहीं है, लेकिन थ्योरीज ये कहते हैं कि मंकी डी ड्रैगन के पास विंड वाला कुछ पावर होगा। और अभी के टाइम के लिए हम लोग ड्रैगन का पावर इसी चीज़ को ही समझते हैं। और ड्रैगन का बाप गार्प, वो कितना स्ट्रांग है मुझे शायद बताने की ज़रूरत नहीं। तो खानदान भी यहाँ पे स्ट्रांग है, प्लस जो काम जॉय बॉय उस टाइम पे नहीं कर पाया था, फिशमैन को जो उसने प्रॉमिस किया था इस जमाने में, वो फिशमैन के साथ अपना प्रॉमिस निभाएगा। प्लस जब फाइनल वॉर होगा और अगर बाई चांस इमुसामा के पास वाटर वाला डेविल फ्रूट निकलता है तो ये फिशमैन ही होंगे जो इमुसामा के खिलाफ लड़ सकेंगे, बिकॉज़ बाकी तो यार उनको तो वो बहा देगी ना। अब हाँ देखो, मेरे को ओवरऑल इसी टॉपिक पे बात करना था और ज्यादा कुछ है नहीं यार इसके बारे में बात करने के लिए, बिकॉज़ ये पूरा का पूरा वीडियो ना एक प्रेडिक्शन टाइप का कि ऐसा हो सकता है या नहीं हो सकता है। अब अगर मैं ओडा होता और वाटर डेविल फ्रूट अगर मुझे इंट्रोड्यूस करवाना होता तो मैं इमुसामा के यहाँ से ही करवाता। खैर देखो, फ्यूचर में आता है कि नहीं वो चीज को देखने के लिए मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ। अब तुम सबका क्या मानना है जरा कमेंट बॉक्स में अपनी राय दो यार। प्लस लाइक सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना, ये सब चीजें तो यार फॉर्मेलिटी पूरा कर दो, और इंस्टाग्राम पे भी आके फॉलो करना मत भूलना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।